जी हाँ स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में क्लास फाइव और एट एग्ज़ाम के लिए आपका रिजल्ट चेक करना सीखेंगे। देखिए, एक छोटी सी मिस्टेक्स आप कर रहे हैं, इसकी वजह से जो आपका रिजल्ट है वह नहीं निकल पा रहा है। इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताया जाएगा कि कैसे आप बिना गलती किए अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। ओके, तो रिजल्ट चेक करने के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले गूगल ओपन कर लीजिएगा अपने मोबाइल में और इस पर आपको सर्च करना है पी एम पी एम लिखिएगा, इसके बाद में P R I N C I P A L और फिर डॉट लगा दीजिएगा सी ओ एम। ठीक है, तो ये स्पेलिंग लिखने में आपको कोई भी मिस्टेक नहीं करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं, एक बार फिर से मैं आपको बता दूं, यही स्पेलिंग आपको लिखनी है, क्या, P M principal dot com. Okay, ये आप गूगल में लिखेंगे और सिंपल से ये लिखकर आपको क्या, जो आपको सर्च बार दिखाई दे रहा है, सर्च बार पर आपको क्या टच कर लेना है। और देखिए, जैसे ही मैं ओपन करता हूँ, वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाती है। थोड़ा सा नीचे आपको स्क्रॉल करना है, ऐसे करते जाइएगा। अब आपके सामने एक पोस्ट आ जाएगी, कक्षा पाँच, आठवीं और पाँच का रिजल्ट कैसे देखें, class 8 result 2023 कैसे चेक करें। ठीक है, तो इसके लिए आपको करना क्या है, रीड मोर जो आपको दिखाई दे रहा है इस पर आप क्लिक कर लेंगे और थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने आ जाता है कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। तो नीचे आप स्क्रॉल करते जाएंगे और थोड़ा सा नीचे जैसे ही आप आते हैं तो आपको यहाँ पर देखिएगा, ये देखिए एक लिंक आपके सामने आ जाएगी, रिजल्ट देखने के लिए इस लिंक पर क्लिक करें। ओके, तो ये आपको जो लिंक दिखाई दे रही है W W dot R S K M P dot in board exam result student result dot A S P X, इस पर आपको क्या करना है, क्लिक कर लेना है। और देखिए यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा और बच्चों आपको लाइव रिजल्ट निकाल कर बताया जाएगा, बिना किसी गलती के आसानी से आप अपना रिजल्ट निकाल पाएंगे। एक छोटी सी मिस्टेक आप कर रहे थे, इसके कारण से जो आपका रिजल्ट है वह आपको शो नहीं हो रहा था। अब आपको देखिए करना क्या है, यहाँ पर आपका इस प्रकार से इंटरफेस आ जाता है। सबसे पहले आपको समग्र आईडी यहाँ पर फिलअप करनी है। समग्र आईडी क्या होती है मैं आपको बता दूँ। और देखिए अगर आपको ये कैप्चा जो है, कैप्चा आपको शो नहीं हो रहा है, ये अंक आपको नहीं दिखाई दे रहा है, तो आपको क्या करना है वह भी मैं आपको बताता हूँ। अगर आपको ये अंक नहीं दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर कुछ भी समग्र आईडी मतलब आठ से दस अंक अपने मन से डाल दीजिएगा कुछ भी, और इसके बाद कैप्चा में भी A B C D E ऐसे कुछ भी लिख दीजिएगा। फिर आपको करना क्या है, यहाँ पर जो देखिए एक बार मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ। यहाँ पर जैसे कि मैंने ये अंक लिखे मन से कुछ भी, और यहाँ भी हम ऐसे ही लिख देंगे। अब आपको सौ पर क्लिक कर देना है, तो ऐसे आपको रॉन्ग कैप्चा करके आ जाएगा। ठीक है, अगर आपको कैप्चा शो नहीं हो रहा है तो आपको यही करना है, ओके पर क्लिक कर दीजिएगा। फिर जो आपका कैप्चा है आपको शो होने लगेगा, मतलब कैप्चा आपको दिखने लगेगा।
अब चलिए हम चलते हैं, क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए समग्र आईडी के नंबर्स हमारे सामने आ चुके हैं, तो समग्र आईडी हम यहाँ पर फिलअप कर देते हैं। अब समग्र आईडी के नंबर्स मैं आपको नहीं दिखाऊंगा और मैं यहाँ पर डाल देता हूँ समग्र आईडी के नंबर्स। तो समग्र आईडी में हम डाल देंगे। इसके बाद जो कैप्चा है, कैप्चा भी हम फिलअप कर देंगे। कैप्चा हमें सेम ही डालना है, four F E eight E F. Okay, तो फोर एफ ई और एट ई एफ ये लिखकर हम सिंपल से आगे प्रोसेस कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर रिजल्ट जो है आपका जो है मेरे सामने ओपन हो चुका है। यहाँ पर देखिए ये राज्य शिक्षा केंद्र एमपी एनुअल एग्ज़ाम रिजल्ट ये 2021-22 class 8 के लिए है। अगर आपको 22-23 का चेक करना है कैसे करोगे वह भी मैं आपको बता दूंगा। पहले आप यहाँ पर रिजल्ट देखिए। तो देखिए यहाँ पर मैंने डिटेल्स जो हैं वह थोड़ी सी हाइड कर दी हैं ताकि आप ना देख पाओ, क्योंकि पर्सनल डिटेल्स होती हैं, सभी के सामने शो नहीं कर सकते। बाकी जो मार्कशीट है यहाँ पर आ चुकी है, कितने विषय में आ, किन विषय में कितने नंबर्स आए हैं, प्रोजेक्ट के कितने मिले हैं, सभी डिटेल्स यहाँ पर दी गई है। ओके तो बच्चों ऐसे आप आसानी से अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं और कुछ भी प्रॉब्लम्स आए कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी जो रिजल्ट है आपके सामने ओपन हो चुका है और ऐसे ही आपको जो आपका रिजल्ट है वह आपको चेक करना है। अभी आपका जो आपका न्यू सेशन है 2022-23 के लिए, इसका रिजल्ट अभी बोर्ड के द्वारा जारी नहीं किया गया है। जैसे ही जारी किया जाता है आप इसी तरह से अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं।